शिव पुराण के अनुसार कौन है पहला कांवड़िया? सावन का महीना शुरू होते ही केसरिया कपड़े पहने गंगा का पवित्र जल और शिव का उद्घोष करते हुए शिवलिंग पर जल चढ़ाने के लिए लाखों की तादाद में कांवड़िया यात्रा करते हुए रोडों पर नजर आ ही जाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कांवड़ यात्रा का पूरा इतिहास और कौन है पहला कांवड़िया? वैसे हिंदू धर्म ग्रंथों में से लेकर अलग अलग मान्यताएं हैं, तो आइए विस्तार से जानते हैं कांवड़ यात्रा का संक्षिप्त इतिहास। कुछ विद्वानों की माने तो भगवान परशुराम ने सबसे पहले उत्तर प्रदेश के बागपत जिले में स्थित पूरा महादेव का कांवड़ से गंगा जल लाकर जल अभिषेक किया। परशुराम इस प्राचीन शिवलिंग का जलाभिषेक करने के लिए गढ़ मुक्तेश्वर से गंगा जी तक जल लाए थे। आज भी इस परंपरा का पालन करते हुए सावन के महीने में गढ़ मुक्तेश्वर से जल लाकर लाखों लोग पूरा महादेव का जलाभिषेक कर पुण्य के भागी बनते हैं। गढ़ मुक्तेश्वर वर्तमान में ब्रजघाट के नाम से जाने जाते हैं, जबकि कुछ विद्वानों का मत है कि भगवान राम पहले कावड़िया थे, जिन्होंने बिहार के सुल्तानगंज से कावड़ में gangajal भरकर बाबा धाम में शिवलिंग का अभिषेक किया था। वहीं पुराणों के अनुसार कावड़ यात्रा की प्राचीन परंपरा मिलती है और समुद्र मंथन से जुड़ी हुई है। समुद्र मंथन से निकले विष को पीने के कारण भगवान शिव का कंठ नीला हो गया और वे नीलकंठ कहलाए, परंतु विष के नकारात्मक प्रभाव ने शिव को घेर लिया। शिव को विश्व के नकारात्मक प्रभाव से मुक्त कराने के लिए उनके अनन्य भक्त रावण ने ध्यान किया। तत्पश्चात कावड़ में जल भरकर रावण ने पूरा महेश्वर स्थित महादेव स्थित शिव मंदिर में शिव जी का जलाभिषेक किया, जिससे शिव जी विष के नकारात्मक प्रभाव से मुक्त हुए और यहीं से कावड़ यात्रा के इतिहास की शुरुआत मानी जाती है। चलिए कांवड़ियों के बारे में और जानते हैं। मित्रों, पहला कांवड़िया चाहे जो भी रहा हो, लेकिन हमारे सनातन धर्म की एक आस्था ने भगवान शिव पर विश्वास की प्रथा उत्पन्न की। इस धार्मिक यात्रा का विशेष महत्व है कि सभी कांवड़िया केसरिया रंग के वस्त्र धारण कर केसरिया जीवन ओस, आस्था, शांति, त्याग, बलिदान, गतिशीलता का प्रतीक है। और करल थेरेपी के अनुसार भी यह रंग पेट की बीमारियों को दूर भगाता है।
सारे कावड़ी यात्री Bolbum का संबोधन करते हुए मनोबल बढ़ाकर एकता का परिचय और स्फूर्ति के साथ चलते हैं। रास्ते भर एक दूसरे से वार्तालाप करते करते छोटी छोटी बड़ी बड़ी यात्राएं पल भर में गुजर जाती हैं। शहरों से गुजरते हुए स्थानीय लोग इन कावड़ यात्रियों का इस बहाने स्वागत और जलपान कराते हैं। विभिन्न रूपों में अलग अलग जगह पर कावड़ की यात्रा होती है। एक बांस और दोनों ओर झूले के आकार को साधते हुए कावड़ बांस के खपाचे की बनाई जाती है। गंगा जल वाले मटके या पात्र दोनों ओर बराबरी से लटकने के कारण इनका बैलेंस बना रहता है। कावड़ियों द्वारा विश्राम या भोजन के समय इस कावड़ को ज़मीन पर नहीं रखा जाता, पेड़ या किसी अन्य स्थान पर इसे टांग दिया जाता है। कावड़ यात्रा लंबी तथा कठिन परिश्रम वाली होती है, लेकिन लक्ष्य एक ही होता है, भगवान शिव को जलाभिषेक कराना। व्यक्ति को इस आस्था, भक्ति और परिश्रम की चीज़ सबक सिखाने वाली ये यात्रा आत्मनिरीक्षण, आत्मबल, आत्ममनोबल को बढ़ाकर मौका देने वाली है। कठिन परिश्रम से शरीर मजबूत और ब्रज के समान होने के साथ साथ आस्था और धर्म से व्यक्ति पुण्य के भागी बनते हैं और भगवान bholenath की कृपा के पात्र बनते हैं। ये थी विभिन्न दंत कथाओं के साथ पहले कांवड़िए की कहानी। और अधिक NDI VLOGS की रहस्यमय दुनिया को सुनने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अलग अलग जगहों से रहस्यमय चीज़ें लाकर हम आपको अवगत कराते हैं, वो भी तथ्यों के साथ। जय हिंद, जय भारत माता की।